नहीं, यह जूट है, मेरा बापू किसी का खुन नहीं कर सकता उस रात मैंने एक आदमी को देखा था पिछले 20 सालों से उसका चहरा मेरी आखों के सामने है ये वही चहरा है राजा, भीमा का चहरा सुरज मतले बापू का नाम वरना वरना क्या वरना मैं भूई जाओंगा के तू मेरा दोस्त है दोस्ती भूलाई जा सकती है राजा लेकिन उस आदमी को नहीं भूलाई जा सकता जिसने एक घर उजाड़ा हो एक मासूम और बेगुणा बच्चे को अनाद किया हो लेकिन मैं यह कैसे मालूँ जिस आदमी ने खूद एक अनाद बच्चे को बाल पोस्त कर इतना बड़ा किया है वो किसी और बच्चे को अनाद कर सकता है यही तो मैं जानना चाहता हूं राजा कि भीमा ने जो कुछ किया किसके कहने पे किया वो आदमी कौन था जिसके रिवॉल्वर से निकली हुई गोली ने डाड़ी की जान ली यह बात सिर्फ तेरा बापू बता सकता है भीमा बता सकता है ठीक मगर बापू से तू नहीं मैं पुछूँगा तू पुछेगा क्या तेरे पूछने से वो बता देगा नहीं राजा भीमा जैसे लोगों की जुबान सिर्फ पुलीस को लवा सकती है सुरज बापू से मैं पुछूँगा अरे राजा बेटा तू आ गया ये ले बहुत थग्या होगा ले तेरी टांक कैसे टूड़ी दी बापू टूटने दे टूटने दे दूसरी भी टूट जाये तो क्या है मुझे सारा देने के लिए तेरे जैसा बेटा है न तुम इंस्पेकर धरम वर्मा को जानते हो बापू धरम वर्मा नाम सुना हुआ सा लगता है हाँ याद आया बीस साल पहले वो इदर का बड़ा साब था बहुत बहुत जालम आदमी था जरा जरा सी बात पर बंद कर देता था फिर मैंने सुना था कि किसी ने इसका खून कर दिया था ये खून किसने किया था बापू तू मेरे से ऐसे पुलिस वालों के जैसे सवाल क्यों करता है क्या बात है मुझे बता दे बापू एक बार एक बार तू मुझे बता दे के तुने सुरेज के बाप का खून नहीं किया मेरे सर पर हाद रखका तुए एक बार नहीं बोल दे बापू एक बार नहीं बोल दे उसके बाद अपन तेरी तरफ उतने वाला हर हाथ को तोड़ देगा बापू एक बार बोल एक बार तु नहीं बोल दे बापू एक बार तु नहीं बोल दे नहीं मैं जांता दापको मैं जांता